हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने चैनल multibagger Hunt में। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि इस चैनल में हम स्टॉक्स का 360 डिग्री रिव्यू करते हैं और साथ ही साथ बिजनेस और मार्केट से रिलेटेड इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन को भी डिस्कस करते हैं। फ्रेंड्स, क्या आप लोगों को Louis Philippe के शर्ट, टी शर्ट, ट्राउजर्स पसंद हैं या फिर आप लोग Van Heusen के स्टाइल के दीवाने हैं? कहीं आप लोगों को Allen solly के शर्ट, टी शर्ट्स तो पसंद नहीं आते, या फिर आप सब लोग Peter England के टी शर्ट्स और डेनिम को पसंद करते हैं? क्या आप लोगों ने पैंटालून के शोरूम से शॉपिंग का एक्सपीरियंस लिया है? यदि इन सब सवालों का जवाब हाँ है दोस्तों, तो I am sure जब भी आप सब लोग इन ब्रांड्स के स्टोर्स में, इन, इनके शोरूम में विज़िट करते होंगे तो आप सबके मन में एक ही इच्छा होती होगी कि काश आप इन सब प्रोडक्ट्स को एक साथ खरीद सकते। और कुछ लोगों के मन में ये भी विचार आता होगा कि काश वो इन चमचमाते लग्जीरियस स्टोर के मालिक होते। तो क्या आप उस कंपनी को ख़रीदना चाहेंगे जो इन सब स्टोर्स, इन सब लग्जीरियस अपैरल ब्रांड्स को ओन करती है? जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं आदित्य बिरला फैशन और रिटेल की। जी हाँ दोस्तों, ये एकमात्र कंपनी है जो इन सारे ब्रांड्स, इन सारे लग्जीरियस स्टोर और इन सारे लग्जीरियस ब्रांड्स को, अपैरल ब्रांड्स को ओन करती है। जी हाँ दोस्तों, Aditya Birla fashion and retail. देखिए दोस्तों, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Aditya Birla fashion retail के पूरे बिजनेस मॉडल के बारे में और उसका पूरा परफॉर्मेंस, उसका पूरा 360 डिग्री रिव्यू हम आपको इस वीडियो में देंगे। देखिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि वीडियो एजुकेशनल पर्पस के लिए अगर आपको कोई भी इन्वेस्टमेंट करनी है तो आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की हेल्प से कर सकते हैं। Aditya Birla fashion and retail, जी हाँ दोस्तों, यही वो कंपनी है जो इन सारे लग्जीरियस अपैरल ब्रांड्स को ओन करती है। फिर चाहे हम बात करें Louis Philippe की, Van Heusen की, Allen solly की, Peter England की, या फिर हम बात करें पैंटालून के मल्टी ब्रांडेड लग्जीरियस स्टोर्स की। चलिए दोस्तों, कंपनी का थोड़ा इंट्रोडक्शन ले लिया जाए। Aditya Birla fashion and retail, जी हाँ दोस्तों, इसको प्रीवियसली पुराने नाम से, जिस नाम से जाना जाता था उसका वो है Pantaloon fashion and retail limited. देखिए दोस्तों, मई 2015 से पहले तीन एंटिटीज़ हुआ करती थी जिनका नाम है Aditya Birla group की Madura fashion division, Pantaloon fashion and retail, Madura fashion and lifestyle. मई 2015 में इन सारी एंटिटीज़ को क्लब कर दिया गया, मर्ज कर दिया गया, कंसोलिडेट करके एक नई कंपनी बनाई गई जिसका नाम है Aditya Birla fashion and retail limited. आज जो है Aditya Birla fashion and retail India की number one fashion and lifestyle company बन चुकी है। Aditya Birla fashion and retail के पास 3000 से भी ज़्यादा ब्रांडेड स्टोर्स हैं ऑल अक्रॉस the India. वहीं 25,000 से भी ज़्यादा मल्टी ब्रांडेड आउटलेट्स में Aditya Birla fashion retail के प्रोडक्ट्स अवेलेबल हैं।
पिछले 25 सालों से आदित्य बिरला फैशन ने अपने ब्रांड्स को अपने रिस्पेक्टिव सेगमेंट्स में एक लीडर्स के रूप में उभार दिया है, उनको इस्टेब्लिश कर दिया है। फिर चाहे आप बात करें Louis Philippe की, Van Heusen की, Allen solly की, Peter England की, ये सारे प्रोडक्ट्स, ये सारे ब्रांड्स अनपैरेलल कंज्यूमर एक्सपीरियंस के लिए जाने जाते हैं दोस्तों। वहीं अगर हम बात करें पैंटलून की, तो ये इंडिया की लार्जेस्ट मल्टी ब्रांड रिटेल के रूप में उभर चुकी हैं, जिसके पास इंटरनेशनल ब्रांड्स की भी पूरी भरमार है। फिर चाहे हम बात करें साइमन कार्टर की, टेड बेकर की, Hackett London, Ralph Lauren, American Eagle, Fred Perry, ये सारे के सारे इंटरनेशनल ब्रांड्स आपको पैंटलून के रिटेल शॉप्स में, रिटेल लग्जीरियस शॉप्स में आपको अवेलेबल हो जाएंगे दोस्तों। वहीं बात करें कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न की, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं Aditya Birla group जो कि इसके प्रमोटर हैं वो होल्ड करते हैं 59.06% का स्टेक। एफपीआईज और एफआईआईज के पास 8.43% का स्टेक है, इंडियन पब्लिक के पास 10.57% का स्टेक है और डीआईआईज जिसमें आते हैं हमारे म्यूचुअल फंड्स, इंश्योरेंस कंपनीज और और भी डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स, उनके पास 22% की हिस्सेदारी है। तो इस प्रकार से अगर आप कम्युलेटिव देखेंगे तो इंस्टीट्यूशन और प्रमोटर्स के पास 89 टू 90% की हिस्सेदारी इस कंपनी में होल्ड करते हैं। वहीं अगर हम बात करें प्रमोटर्स के कॉन्फिडेंस की, तो पिछले एक साल में मार्च 2019 से लेकर के मार्च 2020 तक आप देख सकते हैं प्रमोटर्स की हिस्सेदारी ऑलमोस्ट कांस्टेंट रही है, एक नेग्लिजिबल चेंज आपको देखने को मिलेगा। अगर हम प्लेज की बात करेंगे तो कंपनी का कोई भी शेयर प्रमोटर्स ने प्लेज नहीं रखा है, जो कि काफ़ी शानदार बात है। वहीं अगर कंपनी की पास्ट परफॉर्मेंस को अगर हम एनालाइज करेंगे दोस्तों, तो पिछले चार साल की परफॉर्मेंस मैं आपके सामने यहाँ पे प्रेजेंट किया हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हैं मार्च 2016 में कंपनी का रेवेन्यू 6035 के अराउंड था और एफ वाई सेवनटीन में 6633 के अराउंड, एफ वाई एटीन में 7181 और एफ वाई नाइनटीन में 8118 के अराउंड इनका नेट रिवेन्यू आपको देखने को मिलेगा। तो इस प्रकार से कंपनी स्टडी ग्रोथ आपको देखने को मिलेगी। कम्युलेटिव CAGR ग्रोथ 10% आप यहाँ पे देख सकते हैं। वहीं अगर हम बात करें कंपनी के प्रॉफिट की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एफ वाई सिक्सटीन में कंपनी ने लॉस पोस्ट किया था। जी हाँ दोस्तों, 110 करोड़ का लॉस पोस्ट किया। वहीं एफ वाई सेवनटीन में कंपनी प्रॉफिट में आई, 54% का प्रॉफिट इन्होंने क्लॉक किया। एफ वाई एटीन में 118 करोड़ का प्रॉफिट और एफ वाई नाइनटीन में 321 करोड़ का इन्होंने प्रॉफिट क्लॉक किया। ये जो लॉस आपको यहाँ पे दिख रहा है 2016 के फाइनेंशियल ईयर में, ये एक वन टाइम एडजस्टमेंट था जिसकी वजह से इनको 110 करोड़ का लॉस यहाँ पे पोस्ट करना पड़ा।
तो अगर हम बात करें कंपनी के पिछले चार क्वार्टर्स की परफॉर्मेंस की और अगर हम उसे कंपेयर करें उसके पेयर्स के साथ, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जून 2019 का क्वार्टर, सितंबर 2019 का क्वार्टर और दिसंबर 2019 का क्वार्टर और ये लास्ट क्वार्टर मार्च 2020 का क्वार्टर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपनी का परफॉर्मेंस लगातार गिरता गया है। कंपनी जो है प्रॉफिट से लॉस अभी जो है रजिस्टर किया है मार्च 2020 में। वहीं अगर हम इसके पेयर्स का कंपैरिजन करेंगे, पूरे सेक्टर को अगर हम कंपेयर करने की कोशिश करेंगे, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ब्रांडेड अपैरल्स और फुटवेयर्स के मार्केट में फुटवेयर्स के सेगमेंट की जो कंपनीज़ हैं उनका परफॉर्मेंस भी अगर आप देखेंगे तो जून 2019 से मार्च 2020 के तक के क्वार्टर में, पिछले चार क्वार्टर्स में उनका परफॉर्मेंस भी काफ़ी ज़्यादा डाउन हो चुका है। ट्रेंड का प्रॉफिट आप देख सकते हैं 57.94 करोड़ से घट करके लास्ट क्वार्टर में 2.61 करोड़ तक आ चुका है। बाटा इंडिया 100 करोड़ का प्रॉफिट ये जो क्लॉक कर रही थी जून 2019 में, वो क्वार्टर एंड क्वार्टर कम होते होते 37.61 करोड़ पे पहुंच चुका है। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं जो लग्जीरियस और जो ब्रांडेड क्लोथिंग और फुटवेयर का सेगमेंट है उसमें काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस देखने को मिल रहा है पिछले एक साल से, पिछले चार क्वार्टर से। और दूसरा जो हमारा पेंडेमिक हो चुका है कोविड नाइन्टीन के उसके लॉकडाउन के कारण, उसका भी जो है काफ़ी ज़्यादा मार इस सेगमेंट में देखने को मिली है। और अगर हम बात करेंगे एफ वाई ट्वेंटी वन के फर्स्ट क्वार्टर की, तो हम I am sure इस क्वार्टर में भी काफ़ी दो महीने तो लॉकडाउन रहा था, तो उसका भी जो है सीरियस इम्पैक्ट आपको जो है इनके रिजल्ट्स में देखने को मिलेगा। बात करेंगे कंपनी के शेयर मार्केट में परफॉर्मेंस की, तो देख सकते हैं दोस्तों मैंने आपके सामने ग्राफ प्लॉट किया है पिछले एक साल का। यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपनी ने अपना 52 वीक हाई 285 का टच किया था फरवरी 2020 में और अपना 52 वीक लो टच किया है मई 2020 में 97 रुपीज़ का। और वहाँ से कंपनी के शेयर ने थोड़ी बहुत रिकवरी दिखाई है, 134 रुपीज़ पे ये ट्रेड कर रहा है एज ऑन 18 जून 2020। मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ ये जो रिकवरी है ये टेम्प्रेरी है, क्योंकि क्वार्टर वन के जब नतीजे आएंगे एफ वाई ट्वेंटी वन के, जिस समय की पिछले दो महीने लॉकडाउन रहा था इस क्वार्टर में, वहाँ पे भी आप देख सकते हैं काफ़ी सिग्निफिकेंट गिरावट इनके रिवेन्यूज़ और इनके प्रॉफिट में आपको देखने को मिलेगी। तो उस समय भी जो है कंपनी का शेयर काफ़ी ज़्यादा गिर सकता है दोस्तों। तो वहाँ पे जो है एक अच्छा एंट्री पॉइंट आपको मिल सकता है जहाँ पे कि आप इस शेयर में एंटर कर सकते हैं। वहीं अगर बात करते हैं कंपनी के फ्यूचर आउटलुक की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कम हम डिस्कस करेंगे कंपनी की स्ट्रेंथ और वीकनेसेस। तो आप देख सकते हैं कंपनी जो है जो भी ब्रांड कंपनी ओन करती है, फिर चाहे हम बात करें Louis Philippe, Van Heusen, Allen Solly, Peter England या पैंटालून के फैशन एंड रिटेल स्टोर्स की, तो कंपनी के सारे के सारे जो प्रोडक्ट्स हैं, ब्रांड्स हैं, वो रिस्पेक्टिव सेगमेंट्स में लीडर्स बन चुके हैं।
कंपनी का पूरा फोकस है स्ट्रॉन्ग एंड वाइब्रेंट ब्रांड्स का पोर्टफोलियो क्रिएट करने में, ताकि कस्टमर्स की चेंजिंग रिक्वायरमेंट को कैटर किया जा सके। वहीं कंपनी लगातार कोशिश कर रही है अपना पोर्टफोलियो को बढ़ाने की। रिसेंटली कंपनी ने men's and women's innerwear segment में भी कदम रख लिया है under brand name Van Heusen. Company का फोकस अब वुमेन्स एंड किड्स अपैरल पे भी बढ़ चुका है दोस्तों। वहीं कंपनी पूरी कोशिश कर रही है अपनी फिजिकल प्रेजेंस को, अपने डिस्ट्रीब्यूशन फुटप्रिंट को और भी ज़्यादा बढ़ाने की। एट प्रेजेंट कंपनी की प्रेजेंस 750 सिटीज़ में ऑल अक्रॉस इंडिया हो चुकी है। वहीं कंपनी का अब ज़्यादा फोकस हो चुका है tier two, tier three, tier four cities में, वहाँ पे कंपनी अपने फिजिकल स्टोर्स को खोलना चाहती है। वहीं अगर हम बात करें कंपनी किन किन चैलेंजेस का सामना कर रही है, किन किन चैलेंजेस का सामना कर सकती है इन फ्यूचर में, तो देखिए दोस्तों, पहला है increase mark down in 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 the industry. इसका मतलब होता है दोस्तों, आजकल आप देख सकते हैं कि e commerce industry, e commerce shopping काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है। आपको लगेगा कि इसका फ़ायदा इनके ब्रांड्स को मिल सकता है, बट देखिए दोस्तों, ई कॉमर्स इंडस्ट्री के फलने फूलने का एकमात्र रीज़न माना जा रहा है कि कंपनी जो है, ई कॉमर्स जो कंपनी है, वो जो डिस्काउंट ऑफ़र करती है अपने कस्टमर्स को, इससे जो है कस्टमर्स को डिस्काउंट की आदत लग जाती है और वो एक्सपेक्ट करते हैं इतने बड़े बड़े ब्रांड से भी कि वो भी उन्हें जो है डिस्काउंट में अपने प्रोडक्ट्स ऑफ़र करें। और इस प्रकार के एक्सपेक्टेशन से इन ब्रांड्स की सेल्स पे भी जो है काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट होता है और इनके जो मार्जिन्स हैं उन पे भी जो है काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट देखने को मिल रहा है। वहीं अगर हम बात करें जो दूसरा चैलेंज जो कंपनी फेस कर रही है वो है inadequate availability of good quality retail space. जी हाँ दोस्तों, जो रिटेल स्पेस है, जो मल्टी ए ग्रेड मॉल्स हैं, गुड क्वालिटी के कॉमर्शियल स्पेसेस हैं, वो जो हैं अभी भी अवेलेबल नहीं है टीयर टू टीयर थ्री सिटीज़ में, जहाँ पे कि कंपनी अपने फिजिकल स्टोर्स को खोल सके, क्योंकि इतने अच्छे मॉल्स वहाँ पे अवेलेबल नहीं है जहाँ पे कि कंपनी अपने स्टोर्स, अपने शोरूम्स को खोल सके। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इतना ही। I am sure आपको इस वीडियो में Aditya Birla fashion retail के बारे में काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। I am sure आप अपना मन बना चुके होंगे कि आपको इस ब्रांड में, इस इनके ब्रांड्स में, इनके स्टोर्स में, इनके फ्यूचर के एस्पेक्ट में आपको निवेश करना है या नहीं करना है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इतना ही। Thanks for listening. Please channel को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हमें इसी तरह मोटिवेट करते रहिए। जय हिंद।